तो दोस्तों, शालू के बेटे का बर्थडे नहीं मना, सारा तैयारी हो के केक नहीं कटा, क्योंकि बहुत ही दुखद घटना वहाँ पे हो गई। और ये सारे समाचार कुछ लोग जान रहे हैं, कुछ लोग नहीं जान रहे हैं, तो उल्टा सीधा कमेंट कर रहे हैं। हेलो दोस्तों, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। हम लोग भी अच्छे हैं, बट अच्छे भी नहीं हैं, क्योंकि इतना बुरा समाचार। हम लोग वहाँ पे थे, कौशल जी का तबीयत कुछ ज़्यादा ख़राब था। हम लोग जब गए थे वो हॉस्पिटल में थे, हम लोग देखने जा रहे थे तो कुछ लोग कहें कि आ रहे हैं, तो सच में कुछ टाइम बाद कौशल जी आ गए, तो लगा कि सब कुछ ठीक है अब, और धूमधाम से पार्टी होगी, बाबू का बर्थडे अच्छे से मनेगा, सारे लोग बहुत धूमधाम से तैयारियां अच्छे से हो रहा था। फिर भी शालू जी रो ही रही थी कि भैया का तबीयत ख़राब है, भैया नहीं जाएंगे, हम केक नहीं काटेंगे। और एस के कन्हैया जी भी रो रहे थे, मतलब दोनों पति पत्नी लोग टेंशन में आ गए थे कि वो लोग जब नहीं खुश हैं, टेंशन उन लोगों का तबीयत उनका ख़राब है, वो लोग नहीं जाएंगे तो हम लोग केक काटेंगे ही नहीं। तो हम लोगों ने बहुत समझाया कि उनका तबीयत ठीक हो जाएगा, आप लोग टेंशन ना लीजिए। सबको आशा था कि जब वहाँ से आ गए हॉस्पिटल से तो वो ठीक ही हैं, बट जैसे ही तैयारी होने लगी उनका तबीयत और बिगड़ना चालू हो गया। सुनने में आ रहा है कि डॉक्टर उन्हें मतलब छोड़ नहीं रहा था। डॉक्टर ने बोला कि आज रहने दीजिए, आज नहीं ले जाएंगे। तो कौशल जी जिद करके आए कि नहीं, बाबू का बर्थडे हम नहीं जाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन बेचारा ज़बरदस्ती आए कि पार्टी में शामिल होंगे, खुशी से हम भी धूमधाम से वहाँ पे हंसेंगे, नाचेंगे, खेलेंगे। बेचारे कितने अच्छे से आए, सब लोग मतलब खुश होके आए कि अगर आप घर पे रहेंगे तो हम लोग भी इंजॉय कर लेंगे। लेकिन कौन जानता है कि कब क्या हो जाएगा दोस्तों। बेचारा उनका तबीयत और बिगड़ गया, पेट फूलना चालू हो गया। अब हम तो नहीं बता सकते हैं क्या बात हुई क्या नहीं, लेकिन तबीयत उनका बहुत ज़्यादा ख़राब है। बस इतना कह सकते हैं कि हे भगवान, आप जितने लोग ऑडियंस हैं, जितने लोग पब्लिक हैं, प्लीज़ आप लोग भगवान से दुआ कीजिए। सुबह सुबह का पहर है, हम लोग रात भर भी इतना ज़्यादा टेंशन था कि कुछ वीडियो नहीं बना पाए। और रात को रजनी जी वहाँ पे बेहोश भी हो गई, उनका दांत लग गया था और काफ़ी टेंशन हो गया ये सब देख के। कोई भी औरत अपने पति को इस तरह देख के खुश नहीं रह पाती है दोस्तों। लेकिन आप लोग दुआ कीजिए कि कौशल जी जल्द से जल्द ठीक हो जाएं, हंसी खुशी से। हम लोग अभी फ़ोन करवा, मैं अभी फ़ोन करेंगे हम, और ये दुआ करिएगा कि फ़ोन करते ही ये सुनाई दे कि कौशल जी एकदम मस्त है और घर आ गए हैं, क्योंकि टेंशन हो जाता है। हम लोग एक साथ काम करते हैं, एक साथ हैं काफ़ी दिनों से, एक दूसरे को सब लोग जानते हैं, तो अच्छा नहीं लगता है ना बेचारा। मैं फिर सुबह सुबह उठ के पहले उन्हीं के चैनल पे गई, उनका वीडियो देखी, बहुत अजीब लग रहा है। और रजनी जी आप टेंशन ना लीजिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा, भगवान पे भरोसा रखिए। आप किसी का बिगाड़ी नहीं है और ना ही कौशल जी किसी का बिगाड़े हैं, बहुत अच्छे आप लोग हैं और भगवान आपके साथ हैं, हमेशा साथ रहेंगे। दुख सुख तो हमेशा आता जाता रहता, लेकिन टेंशन ना लीजिए और हिम्मत से काम करिए, क्योंकि आप ही जब टूट जाएंगे तो उन्हें कौन संभालेगा। अब हमने देखा है इनको काफ़ी दर्द है, ये बहुत हिम्मत रखी भी हैं, बट होता है ना, देख के आँख से आंसू। औरत एक ऐसी चीज़ है, मोम की तरह होती है कि कहीं भी पिघल जाती है, उनका आंसू कहीं भी छलक जाता है, लेकिन मर्द कहीं रो नहीं पाता है। तो प्लीज़ दोस्तों, आप लोग भगवान से विनती करिए कौशल जी ठीक हो जाए और जल्द से जल्द वापस घर पे आ जाए। और बच्चे के लिए, शालू जी के लिए भी एक बात है कि वो भी काफ़ी टेंशन में है, उनके बेटे का जन्मदिन नहीं मना, इतना ज़्यादा खर्चा भी की, और टेंशन में वो ये हैं कि उनके वो भाई मानते हैं कौशल जी के, वो बार बार यही बोल रही थी कि मेरी दीदी पाँच दिन से गाना सुन रही थी बाबू के बर्थडे में डांस करने के लिए कि हम ऐसी नाचब ऐसी नाचब, और इसलिए रो रही थी कि आज भैया का तबीयत ख़राब है। वो यही बार बार बोलती कि भैया की तबीयत ख़राब है, दीदी बहुत खुश रही, हमारी दीदी बहुत रोवत है, हमारी दीदी भैया बहुत परेशान बाड़ा, हम केक ना काटब, हम हम सब कुछ इथी बंद करवा देते हैं, जाके तुरंत डीजे बंद करवा दिए वो लोग। मतलब होता है ना, अपने तो अपने ही होते हैं दोस्तों। और देख के हम लोग तो वहाँ पे पास थे, काफ़ी टेंशन हो गया। अभी फ़ोन लगा के हम बात कर रहे हैं और जैसा भी अपडेट होगा आप सभी को ज़रूर बताते रहेंगे दोस्तों। टेंशन सबको हो गई है क्योंकि वो काफ़ी अपने शरीर पे शायद ध्यान भी नहीं दे पा रहे हैं, इतने दुबले हो गए हैं, काफ़ी दिन से लग रहा है वो परेशान थे। लेकिन भगवान से विनती है, हे माता रानी, नवरात्रि भी बीता है और देवी देवता सब लोग तो देख ही रहे हैं, उनकी महिमा को कौन जान सकता है। लेकिन बस दुआ है कि भगवान से कि जल्द से जल्द ठीक हो जाए, हे भगवान जल्द से जल्द ठीक हो जाए, रजनी के घर में एकदम खुशियाँ वापस आ जाए। बेचारी काफ़ी टेंशन में है, काफ़ी रो भी रही थी, अच्छा नहीं लग रहा था, बस दुआ ही कर सकते हैं। और हो सके तो हम लोग वहाँ पे आए भी। और चलिए दोस्तों, जो भी होगा आप सभी को अपडेट देंगे।